तारे सितारे एवं ग्रह नक्षत्र बदलते हैं अपनी चाल और AstroGuru Ji बताते हैं आपकी जन्म राशि का हाल। मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। मित्रों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई ज्ञानवर्धक जानकारी हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं दैनिक राशिफल दिनांक 23 मार्च 2020 सोमवार के दिन का। तो आज के दैनिक राशिफल के अनुसार आज 12 में से 5 राशि वालों को सितारों का साथ मिलेगा। इन 5 राशि वालों को कामकाज में सफलता मिलेगी। तो आज इन 5 राशियों में हैं मेष, वृषभ, सिंह, कन्या और धनु राशि वाले लोग। वहीं अन्य 7 राशि वालों को आज थोड़ा संभल करके काम करना होगा। तो आज चैत्र मास कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि है, सोमवार का दिन है। आज का दिन मान है 12 घंटा 13 मिनट का। आज सूर्योदय होगा प्रातःकाल छह बज के इक्कीस मिनट पर और सूर्यास्त होगा शाम छह बज के चौंतीस मिनट पर। आज दिन की शुरुआत पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र से होगी और आज शुभ एवं शुक्ल नाम के दो शुभ योग हैं। आज चंद्रमा का संचरण कुंभ राशि में होगा और आज का सर्वश्रेष्ठ मुहूर्त अभिजीत मुहूर्त आरंभ होगा दिन के बारह बज के तीन मिनट से आरंभ होकर के तो बारह बज के बावन मिनट तक सर्वश्रेष्ठ समय रहेगा। तो इस शुभ मुहूर्त में आप किसी भी नई वस्तु की खरीदारी कर सकते हैं, जैसे कि मकान, वाहन आदि, या किसी भी प्रकार के शुभ व नए काम की शुरुआत भी इस समय के दौरान आप कर सकते हैं। यह मुहूर्त बहुत ही श्रेष्ठ है। और आज का अशुभ समय दुष्ट मुहूर्त प्रारंभ होगा दिन के बारह बज के बावन मिनट से आरंभ होकर के तो सायंकाल चार बज के सात मिनट तक अशुभ समय रहेगा। तो इस समय अवधि में आप किसी भी शुभ व नए काम की शुरुआत को करने से बचें। और आज राहु काल रहेगा प्रातःकाल सात बज के बावन मिनट से आरंभ होकर के तो प्रातः नौ बज के चौंतीस मिनट तक राहु काल रहेगा। तो इस राहु काल के दौरान आप किसी भी नई वस्तु की खरीदारी नहीं करें, किसी प्रकार का लेन देन का काम आप नहीं करें और किसी को भी धन, वस्तु आदि उधार में इस समय अवधि में आप नहीं दें। और आज दिशाशूल रहेगा पूर्व दिशा में। तो आज के दिन आप पूर्व दिशा की ओर मुख करके कोई भी शुभ मांगलिक व नए काम की शुरुआत नहीं करें। पूर्व दिशा की आप यात्रा भी नहीं करें। यदि यात्रा करना आपको अति आवश्यक हो तो अपने इष्ट देवता की श्रद्धापूर्वक पूजा अर्चना करके अथवा इष्ट देवता के नाम मंत्रों का उच्चारण करके यात्रा आप कर सकते हैं। तो आज जो है सोमवार का दिन है जो भगवान भोलेनाथ को समर्पित है। तो आज के दिन भगवान शिव जी की श्रद्धापूर्वक पूजा अर्चना करने से या खास उपाय करने से मनोवांछित फलों की प्राप्ति होती है और सभी कार्यों में हमको सफलता मिल जाती है। तो आज आपकी जन्म राशि के अनुसार कुछ सरल व खास उपाय आपको हम बताएंगे, जिससे आपको कार्य क्षेत्र में सफलता प्राप्त होती रहेगी। तो अब जानिए अपनी जन्म राशि के अनुसार आज आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं। तो मेष राशि से आरंभ करते हैं।
मेष राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज का दिन आपके लिए शुभ फलदायी रहेगा और आज आपके अंदर नेतृत्व का गुण और लोगों की जरूरतों को समझने की आवश्यकता ज़्यादा रहेगी। अगर आप खुद को अभिव्यक्त करने पर ज़्यादा जोर देंगे तो सफलता आपके कदम चूमेंगी। परिवार के सदस्यों का आपके जीवन में विशेष महत्व रहना आपके लिए बहुत ही अच्छा साबित होगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। किसी भी सहकर्मी या फिर कार्यस्थल पर किसी खास व्यक्ति से आपको किसी प्रकार की समस्या हो सकती है। ऐसी स्थिति में आप कार्य क्षेत्र में किसी के साथ कोई खास लगाव नहीं रखें, किसी से ज़्यादा अपेक्षा नहीं करें और अपने विरोधियों से भी विशेष सावधान रहें, बोलते समय भी सावधानी बरतें। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज विवाहित लोगों के लिए समय बहुत अच्छा नहीं कहा जा सकता है। इस समय आपका जीवन साथी काम के सिलसिले में आपसे दूर हो सकता है और कुछ लोगों को अपने संगी के बदले हुए व्यवहार से कुछ परेशानी भी हो सकती है या जीवन साथी के व्यवहार से आपको कुछ परेशानी भी हो सकती है। तो आज आपको धैर्यपूर्वक व्यवहार करना चाहिए। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आपने अपने अतीत में जो परिश्रम किया है उसका अच्छा फल इस समय आपको कार्य क्षेत्र में मिल पाएगा। और जो लोग विदेशी या दूर कंपनियों में कार्यरत हैं उन्हें इस समय अच्छे अवसर, अच्छे लाभ के अवसर प्राप्त हो सकेंगे। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज आरोग्य की आज कोई समस्या आपको नहीं रहेगी। शारीरिक स्वास्थ्य पहले से काफ़ी अच्छा रहेगा, फिर भी आपको सतर्क स्वास्थ्य के प्रति रहने की आवश्यकता रहेगी। तो आज आपका भाग्यशाली अंक छः है, शुभ रंग आपका नीला रंग है। नीले रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जला करके भगवान शिव जी को गंगा जल से स्नान करावें। पुनः शुद्ध जल से स्नान करवा करके भगवान शिव जी को वस्त्र और यज्ञोपवीत अर्पण करें। सफेद चंदन से उनका श्रृंगार करें और ग्यारह की मात्रा में बिल्व पत्र पर सफेद चंदन लगा कर के अर्पण करें और मिठाई और ऋतुफल का भोग अर्पण करें। एक श्रीफल अर्पण करें, उसके ऊपर नीला पुष्प अवश्य चढ़ावें। द्रव्य दक्षिणा अर्पण करके कर्पूर से भगवान शिव की आरती उतारें और यथाशक्ति भगवान शिव जी के पंचाक्षरी महामंत्र का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है वृषभ। वृषभ राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज बड़े बुजुर्गों का स्वास्थ्य में सुधार रहेगा, आप उनके साथ अच्छा समय व्यतीत कर पाएंगे। आज आपके माता पिता के बाद किसी बात को लेकर मनमुटाव था तो उसे इस दौरान आप सुलझा पाएंगे। यदि पारिवारिक व्यवसाय आप किसी प्रकार से कर सकते हैं तो घर के लोगों से सहयोग आपको मिलता रहेगा, जिसमें मुनाफा कमाने की पूरी संभावना आपके लिए बनी रहेगी। आज आर्थिक पक्ष आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा।
आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि कामकाज के सिलसिले में यदि कहीं जाना है तो उसमें किसी प्रकार की समस्या आपको हो सकती है, इसलिए हो सके तो यात्रा को आपको टाल देना चाहिए। आपकी जगह इस ऑफिशियल दूर टूर पर कोई और भी जा सकता है और कार्य क्षेत्र में अपने सीनियर्स के साथ किसी तरह का मिस कम्युनिकेशन कम्युनिकेशन नहीं रखें। फिर भी किसी तरह की गलतफहमी को पैदा आप नहीं हो, होने दें और अच्छे से सभी से व्यवहार करें। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज आपको ऐसा महसूस होगा कि जो बात आप अपने जीवन साथी को समझाना चाहते हैं वह बात समझने की कोशिश नहीं कर पाएंगे। ऐसी स्थिति में आपको किसी प्रकार की बहसबाजी करने से बचना चाहिए, क्योंकि बहसबाजी आपके रिश्तों को आज खराब कर सकती है। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो अगर आप अपने कार्य क्षेत्र में कोई नया प्रोजेक्ट शुरू करने का विचार कर रहे हैं तो आपको इसे शुरू करने से पहले कागजी कामकाज बहुत समझदारी के साथ करना चाहिए। अपने प्रोजेक्ट में शामिल उन लोगों से भी आपको बचने की ज़रूरत है जो आपसे ज़्यादा ही ईर्ष्या का भाव रखते हों। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज आपकी सेहत पहले से काफ़ी अच्छी रहेगी, फिर भी खान पान पर थोड़ा सा संयम आप बरतेंगे तो स्वास्थ्य और भी आपका उत्तम रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक सात है, शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी के मंदिर में गाय के शुद्ध घी का दीपक जलावे और भगवान शिव जी को शुद्ध जल व पंचामृत से स्नान करावे। पुनः शुद्ध जल से स्नान करवा करके यज्ञोपवीत और वस्त्र अर्पण करें और गंध पुष्प अक्षत के द्वारा श्रद्धा पूर्वक पूजन करें। 21 की मात्रा में बिल्व पत्र पर सफेद चंदन लगा करके अर्पण करें। ऋतुफल मिठाई का भोग अर्पण करें और थोड़ा अनाज भी अर्पण करें। एक श्रीफल के ऊपर लाल पुष्प रख करके और द्रव्य दक्षिणा आदि रख करके अर्पण करें। कर्पूर से भगवान शिव जी की श्रद्धापूर्वक आरती उतारें और बैठ करके महामृत्युंजय महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मिथुन। तो मिथुन राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। विद्यार्थी वर्ग के लिए समय काफी अनुकूल रहेगा। इस समय आप विषयों का रिवीजन कर पाएंगे या उनमें अच्छी सफलता प्राप्त कर पाएंगे। आपका कोई अध्यापक शिक्षा के क्षेत्र में आपकी सहायता कर सकता है। किसी की सहायता लेना चाहते हैं तो आज का दिन काफी अच्छा है। इसके अलावा सामाजिक स्तर पर भी इस राशि के लोगों को इस समय मान सम्मान प्रतिष्ठा की प्राप्ति होगी और आपके छोटे भाई बहन भी इस समय आपका सहयोग प्रदान करेंगे, जिससे कार्य क्षेत्र में आप अच्छे से विकास कर पाएंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। यदि आप किसी के साथ बिजनेस आदि करते हैं तो बिजनेस पार्टनर के से आपके मतभेद हो सकते हैं। यह मतभेद किसी योजना या विचार आदि को लेकर के हो सकता है।
आपको ध्यान रखना चाहिए। व्यापार या करियर में आपके छिपे हुए विरोधी आपको किसी प्रकार से हानि पहुंचाने का षड्यंत्र रच सकते हैं। यहाँ तक कि वे आपके शब्दों का आपके विरुद्ध इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसलिए आज आपको विशेष सतर्क रहने की आवश्यकता ज़्यादा ही रहेगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज यदि आप किसी से ज़्यादा ही प्रेम करते हैं तो किसी मित्र के जरिए अपना संदेश पहुंचा सकते हैं। हालांकि आपका यह काम दाव काम नहीं आएगा। यदि आप सच में किसी से प्रेम आदि करते हैं तो उनके सामने अपने जज्बातों को रखना चाहिए या किसी प्रकार का उनको उपहार देना चाहिए। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो कार्य क्षेत्र की राजनीति से आपको दूर रहना चाहिए, लेकिन जब आपको लगे कि आपके खिलाफ साजिशें की जा रही है तो आपको अपना पक्ष अधिकारी वर्ग के सामने अवश्य ही रख देना चाहिए। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज किसी भी प्रकार के मादक पदार्थ से आपको दूरी बनाए रखना चाहिए और खान पान में संयम बरतना चाहिए। वाहन का प्रयोग भी आपको विशेष सावधानी से आज करना चाहिए, तो शारीरिक स्वास्थ्य आपका बेहतर बना रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक छः है, शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी के मंदिर में गाय के शुद्ध घी का दीपक जला करके कच्चे दूध में थोड़ा गंगा जल और केसर चंदन मिला करके उससे अभिषेक करावें। पुनः शुद्ध जल से भगवान शिव जी का अभिषेक करें, वस्त्र अर्पण करें, यज्ञोपवीत अर्पण करें, गंध पुष्प अक्षत से उनका पूजन कर लेवें और ग्यारह की मात्रा में बिल्व पत्र पर सफेद चंदन लगा करके अर्पण करें। पंचमेवा मिठाई और हलवे का भोग अर्पण करें। एक श्रीफल के ऊपर एक पीला पुष्प और द्रव्य दक्षिणा आदि रख करके अर्पण करें। कर्पूर से भगवान शिव जी की आरती उतारें और यथाशक्ति भगवान शिव जी के नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कर्क। कर्क राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि सरलता आपको जीवन में प्रगति प्रदान करेगी। इस समय आप अपने व्यवहार से लोगों को अपनी ओर आकर्षित कर पाएंगे। आपकी राशि का स्वामी चंद्रमा इस सप्ताह की शुरुआत में आपके दूसरे स्थान में रहेगा, जिससे पारिवारिक जीवन में आपको शुभ फलों की प्राप्ति होती रहेगी। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आर्थिक समस्याओं ने रचनात्मक सोचने की आपकी क्षमता को थोड़ा कमजोर कर दिया है। आज जो है आपके छुपे हुए दुश्मन आपके बारे में अफवाहें फैलाने की कोशिश कर सकते हैं, उनसे आपको सावधान रहने की आवश्यकता ज़्यादा रहेगी और आपको आपके जीवन साथी को वैवाहिक जीवन में कुछ निजता की आवश्यकता रहेगी, यानी प्रेमपूर्ण व्यवहार करने की विशेष आवश्यकता आप दोनों के लिए रहेगी।
आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज अपना पूरा ध्यान अपने घर और किसी खास की तरफ रहेगा। अपने जीवन साथी की बातों पर गौर करने की आपको आवश्यकता रहेगी। आपका साथी आपकी बेहतरी के लिए आपको किसी प्रकार की कोई अच्छी सलाह भी दे सकता है। उनकी बातों को महत्व देना आज आपके लिए काफ़ी फायदेमंद साबित होगा। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आपके काम से प्रभावित होकर आपका कोई सीनियर व्यक्ति प्रमोशन के लिए आपका नाम आगे भेज सकता है, या जिस किसी कार्य क्षेत्र में आप जुड़े हों उस कार्य क्षेत्र में आपको अच्छी उन्नति प्राप्त होने के योग रहेंगे। अगर आप कार्य क्षेत्र में अच्छी छवि बनाना चाहते हैं तो आपको अपनी टीम के साथ साथ कार्य क्षेत्र के सभी लोगों से शालीनता से कार्य व्यवहार करना चाहिए। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज विशेष करके वाहन चलाते समय सावधानी बरतना चाहिए। चोट चपेट आदि की संभावना आपके लिए ज़्यादा रहेगी, इसलिए शारीरिक स्वास्थ्य के प्रति सतर्क रहें तो आपके लिए ठीक रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है, शुभ रंग आपका बादामी रंग है। बादामी रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी के मंदिर में गाय के शुद्ध घी का दीपक जला करके शिव परिवार का गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन कर लेवें, वस्त्र आदि अर्पण करें और भगवान शिव जी को यज्ञोपवीत अर्पण करें। इक्कीस की मात्रा में बिल्व पत्र पर सफेद चंदन लगा करके चढ़ावें और एक धतूरा अर्पण करें। धूप दीप नैवेद्य अर्पण करें। नैवेद्य में ऋतुफल मिठाई अर्पण करें और एक श्रीफल के ऊपर लाल पुष्प रख करके द्रव्य दक्षिणा आदि रख करके भगवान शिव जी की कर्पूर से आरती उतारें और यथाशक्ति पंचाक्षरी महामंत्र ओम नमः शिवाय का श्रद्धा पूर्वक बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है सिंह। सिंह राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। आपके लिए आज का दिन कुछ मामलों में बहुत ही अच्छा रहने की उम्मीद रहेगी। खास करके आपके करियर के क्षेत्र और आर्थिक क्षेत्र में आज आपको अच्छे से उन्नति प्राप्त होगी। लाभ जीवन में होने वाली उपलब्धियों, आमदनी और बड़े भाई बहनों से आपके संबंधों में विचार किया जा सकता है। अभी आपके मित्र और रिश्तेदार भी आपकी कंपनी या कार्य क्षेत्र का आनंद ले पाएंगे। आज उनसे भी आपको अच्छे से सहयोग की प्राप्ति हो सकेगी। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपको धन से जुड़े मामलों को लेकर सावधानी से काम करने की आवश्यकता रहेगी। आपके खर्चे बढ़ सकते हैं, जिसके चलते आप मानसिक तनाव में भी आ सकते हैं। इस दौरान आपको अपनी बातों को सही ठहराने से बचना चाहिए, बल्कि सबकी बातों को सुन करके कोई ठोस निर्णय आज आपको लेना चाहिए। आज लाइफ की यदि हम बात करें, यदि आप मन ही मन किसी को ज़्यादा चाहते हैं तो उसे अपने दिल की बातें कहने से डरते हैं, तो इस समय आप उन्हें कोई उपहार आदि दे सकते हैं, जिससे आपके संबंधों में गहराई बनी रहेगी। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें, अगर पार्टनरशिप में आप कोई बिजनेस कर रहे हैं तो आपको धन लाभ होने की पूरी संभावना रहेगी। हो सकता है कि आपके शेयर्स इस समय उनमें आपको लाभ मिल जाए।
आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज शारीरिक रूप से आप काफ़ी स्वस्थ रहेंगे, फिर भी स्वास्थ्य के प्रति सजग रहना आपकी प्राथमिकता आज होना चाहिए। तो आज आपका भाग्यशाली अंक सात है, शुभ रंग आपका आसमानी रंग है। आसमानी रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी के मंदिर में गाय के शुद्ध घी का दीपक जला करके शिव परिवार का गंध, पुष्प, अक्षत के द्वारा श्रद्धा पूर्वक पूजन करें, वस्त्र अर्पण करें, ऋतुफल, मिठाई और हलवे का भोग अर्पण करें, एक श्रीफल चढ़ावे, श्रीफल के ऊपर एक नीला पुष्प अर्पण करें, कुछ द्रव्य दक्षिणा आदि रख करके अर्पण करें, कर्पूर से श्रद्धा पूर्वक शिव परिवार की आरती उतारें और बैठ करके महामृत्युंजय महामंत्र का श्रद्धा पूर्वक यथाशक्ति जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कन्या। कन्या राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। यदि आप नौकरी आदि करते हैं तो तरक्की पाने के अवसर मिल पाएंगे। नई नौकरी मिलने की भी संभावना बढ़ रही है। यदि आपके अंदर योग्यता पूर्ण है तो आपको नई नौकरी की संभावना अधिक रहेगी। यदि आप व्यापार व्यवसाय आदि से संबंध रखते हैं तो व्यापार में कोई अच्छी डील आपके द्वारा हो सकती है। नौकरी व्यापार में ग्रोथ आपको विशेष रूप से देखने को मिलेगी। आपके व्यापार में विस्तार होने की प्रबल संभावना आज बन रही है। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि इच्छा शक्ति की कमी आपको भावनात्मक और मानसिक परेशानियों में फंसा सकती है। अपने मनमौजी बर्ताव पर आपको नियंत्रण रखना चाहिए, क्योंकि यह आपकी मित्रता को और आपकी छवि को खराब कर सकता है। साझेदारी और व्यापार में हिस्सेदारी वगैरह से आपको दूरी बनाए रखना चाहिए। सफर के लिए दिन ज़्यादा अच्छा नहीं आपके लिए रहेगा। हो सके तो यात्राओं को आज आपको टाल ही देना चाहिए। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज का दिन प्रेम जीवन के लिए काफ़ी अच्छा दिखाई दे रहा है। इस समय आपके रिश्ते और भी मजबूत रहेंगे। आपके बदले हुए स्वभाव से जीवन साथी या प्रियतम को खुशी प्राप्त होगी। वैसे दाम्पत्य जीवन भी आपका सुखमय व्यतीत होगा। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो व्यापार व्यवसाय में आप पैसा कमाने के लिए अन्य क्षेत्रों में निवेश करने के बारे में विचार कर सकते हैं। इससे आपको मुनाफा मिल पाएगा। हालांकि आपको किसी भी तरह के निवेश को करने से पहले अनुभवी व्यक्तियों की सलाह अवश्य लेना चाहिए, तभी उसमें आपको फायदा मिल पाएगा। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो उत्तम स्वास्थ्य को पाने के लिए आपको योग ध्यान का सहारा लेना चाहिए और अनुलोम विलोम आदि व्यायाम आदि आपको करना चाहिए, तो मानसिक और शारीरिक रूप से आप काफ़ी स्वस्थ बने रहेंगे। तो आज आपका भाग्यशाली अंक चार है, शुभ रंग आपका नारंगी रंग है। तो नारंगी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जला करके भगवान शिव जी को पंचामृत व शुद्ध जल व गंगा जल से स्नान करावें। पुनः शुद्ध जल से स्नान करवा करके यज्ञोपवीत और वस्त्र अर्पण करें। गंध पुष्प अक्षत के द्वारा श्रद्धा पूर्वक उनका पूजन करें। ऋतुफल, मिठाई और पंचमेवा का भोग अर्पण करें। 21 की मात्रा में बिल्व पत्र सफेद चंदन लगा करके अर्पण करें। एक श्रीफल के ऊपर पीला पुष्प अर्पण करें, कुछ द्रव्य दक्षिणा रख करके अर्पण करें। कर्पूर से भगवान शिव जी की श्रद्धा पूर्वक आरती उतारें और बैठ करके पंचाक्षरी महामंत्र ओम नमः शिवाय का श्रद्धा पूर्वक जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है तुला। तुला राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। यदि आप कहीं नौकरी आदि करने का विचार कर रहे हैं, आपके अंदर योग्यता है तो आपको नौकरी के अवसर मिल पाएंगे। इस समय आपको अच्छे अवसरों की प्राप्ति होगी। आपके सपने सपने पूरे होने के योग रहेंगे। आपके अंदर सकारात्मक विचार रहेंगे और आप अधिक मेहनत कर पाएंगे। आपको नई नई चीज़ें भी इससे आपको सीखने को मिलेगी। सकारात्मक विचारों के साथ आगे बढ़ते हैं तो किसी भी कार्य क्षेत्र में आपको अच्छी सफलता मिल जाएगी। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपके ऊपर काम का लोड अधिक रहेगा, लेकिन आप इसे अच्छी तरह से मैनेज कर पाएंगे। अन्यथा ऐसा न कर पाने की स्थिति में किसी क्लाइंट या फिर सहकर्मी से विवाद आपका बढ़ सकता है। काम के दबाव में आप अपने परिजनों को पर्याप्त समय भी कम दे पाएंगे, इसलिए तनाव मुक्त होकर काम को आप करते रहें। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज जीवन साथी के साथ अच्छा समय आप व्यतीत कर पाएंगे, जिससे घर का माहौल आपके लिए काफ़ी बेहतर बना रहेगा। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आपके भाई बहन आपको धन कमाने और उसे बचाने के लिए कोई आइडिया आपको दे सकते हैं। यदि आप उनकी बातों पर सच्चे से अमल करते हैं तो आपको आने वाले समय में काफ़ी मुनाफा मिल पाएगा। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज आपको किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं रहेगी, फिर भी शारीरिक स्वास्थ्य के प्रति आपको सतर्क रहने की आवश्यकता ज़्यादा रहेगी, क्योंकि बाहर के खान पान के कारण आपके स्वास्थ्य पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है। तो आज आपका भाग्यशाली अंक दो है, शुभ रंग आपका नीला रंग है। नीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी के मंदिर में गाय के शुद्ध घी का दीपक जला करके गंध पुष्प अक्षत के द्वारा भगवान शिव जी का श्रद्धा पूर्वक पूजन करें और शिव जी को ग्यारह की मात्रा में बिल्व पत्र सफेद चंदन लगा करके अर्पण करें, यज्ञोपवीत और एक धतूरा अर्पण करें और ऋतुफल मिठाई पंचमेवा का भोग अर्पण करें, एक श्रीफल अर्पण करें, श्रीफल के ऊपर नीला पुष्प और द्रव्य दक्षिणा रख करके अर्पण करें। कर्पूर से शिव परिवार की श्रद्धा पूर्वक आरती उतारें और बैठ करके भगवान शिव जी के नाम मंत्रों का यथाशक्ति जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा।
अगली राशि है वृश्चिक। वृश्चिक राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। यदि किसी प्रोजेक्ट से संबंधित मीटिंग आदि आपकी रुही रुकी हुई है तो वह इस समय आपकी पूरी हो सकती है, यानी रुके हुए काम आपके पूरे हो पाएंगे। कार्य क्षेत्र में आपके सीनियर्स अथवा अधिकारी वर्ग आपके ऊपर पूरा विश्वास रख पाएंगे। कार्य क्षेत्र में आपकी छवि में सुधार आएगा और व्यापार से जुड़े जातकों को अच्छे परिणामों की प्राप्ति होगी। धन लाभ के अच्छे अवसर आपको मिल पाएंगे। आज आपको अभी अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि ऑर्गेनाइजेशन में आपका आंतरिक रूप से स्थानांतरण हो सकता है। अंतिम क्षणों में आपके सीनियर आपको कोई नया प्रोजेक्ट दे सकते हैं जिसे पूरा समय आपको करना होगा और इसका दबाव भी आपके ऊपर अधिक हो सकता है और कार्य के साथ साथ अपने निजी जीवन को समय आपको अवश्य देना चाहिए। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज आपको जीवन साथी के साथ किसी भी बात को छुपाने के बजाय बात को शेयर करना चाहिए और उनकी बातों को समझना चाहिए। अगर आप कायदे से बात करते हैं तो आपकी बात को अवश्य ही महत्व मिलेगा। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें और किसी को धोखा देकर पैसा कमाने के बारे में आपको आज विचार नहीं करना चाहिए। पैसे की बचत के लिए आपको कोई ऐसी प्रोग्रामिंग नहीं करना चाहिए जो आपके लिए ज़रूरी नहीं हो, जिस पर काफ़ी पैसा बर्बाद भी आपको करना पड़े। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें, आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज धूम्रपान या मादक पदार्थों से आपको दूरी बनाए रखना चाहिए, जिससे शारीरिक स्वास्थ्य आपका बेहतर बना रहे। तो आज आपका भाग्यशाली अंक आठ है, शुभ रंग आपका पीला रंग है। तो पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी के मंदिर में गाय के शुद्ध घी का दीपक जला करके शिव परिवार को पंचामृत से स्नान करावें, पुनः शुद्ध जल व गंगा जल से स्नान करावें। वस्त्र अर्पण करें, शिव जी को यज्ञोपवीत अर्पण करें और चंदन से उनका अच्छे से श्रृंगार करें, एक धतूरा अर्पण करें, ऋतुफल, मिठाई, पंचमेवा और हलवे का भोग अर्पण करें, एक श्रीफल चढ़ावें, श्रीफल के ऊपर पीला पुष्प रखें, कुछ द्रव्य दक्षिणा आदि रख करके कर्पूर से शिव परिवार की श्रद्धा पूर्वक आरती उतारें और बैठ करके महामृत्युंजय महामंत्र का मंत्र का यथाशक्ति जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है धनु। धनु राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि पारिवारिक जीवन में सुकून की प्राप्ति होगी। यदि पिता के साथ किसी बात को लेकर आपके मतभेद थे तो इस समय आपके मतभेद दूर हो जाएंगे और आपको पिता की अहमियत का अंदाजा भी होगा। पिता को प्रसन्न करने के लिए आपको उनके साथ ज़्यादा से ज़्यादा वक्त बिताना चाहिए और उनका आशीर्वाद लेकर के किसी काम की शुरुआत करना चाहिए, जिससे कि आपको कार्य क्षेत्र में अच्छी सफलता मिलेगी। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। लेन देन के मामलों में आपको सतर्कता बरतना पड़ेगी, नहीं तो धन हानि होने की संभावना अधिक रहेगी।
अपने खर्चों पर ध्यान अवश्य दें और वैवाहिक जीवन में उतार चढ़ाव का सामना भी आपको करना पड़ सकता है। वैवाहिक जातकों के दाम्पत्य जीवन में किसी तरह की गलतफहमी से रिश्तों में आपके कड़वाहट आ सकती है, इसलिए आज आपको घर परिवार में सामंजस्य बनाए रखना आपकी प्राथमिकता होना चाहिए। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो शादीशुदा लोग अपने जीवन साथी के साथ किसी परिवर्तन को कर सकते हैं। आपके जीवन साथी का व्यवहार घर के बाकी सदस्यों के साथ अच्छा नहीं होगा, जिसकी वजह से आप उनके साथ ठीक से व्यवहार कम कर पाएंगे। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो जिन लोगों ने बैंक आदि से लोन लिया था वे लोन चुकाने में सफल भी हो सकते हैं। क्योंकि आप लोन की रकम चुका देंगे, इसलिए आप काफ़ी पैसों की बचत आने वाले समय में कर पाएंगे। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज दिल से संबंधित मरीजों को थोड़ा सा सतर्क रहने की आवश्यकता रहेगी और किसी भी प्रकार के मादक मादक पदार्थों का सेवन आज आपको नहीं करना चाहिए। तो आज आपका भाग्यशाली अंक छः है, शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। तो केसरिया रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी के मंदिर में गाय के शुद्ध घी का दीपक जला करके भगवान शिव जी को कच्चे दूध और गंगा जल मिला करके उसमें थोड़ी सी केसर और चंदन चंदन मिला करके गुलाब पुष्प आदि मिला करके उससे स्नान करावें। पुनः शुद्ध जल से स्नान करावें और अच्छे से भगवान शिव जी का श्रृंगार करें, यज्ञोपवीत वस्त्र आदि चढ़ावें। ग्यारह की मात्रा में बिल्व पत्र पर सफेद चंदन लगा करके अर्पण करें। ऋतुफल मिठाई पंचमेवा का भोग अर्पण करें। एक श्रीफल के ऊपर केसरिया रंग का पुष्प रखें, उसके ऊपर कुछ द्रव्य दक्षिणा आदि रख करके कर्पूर से शिव परिवार की श्रद्धापूर्वक आरती उतारें और बैठ करके भगवान शिव जी के पंचाक्षरी महामंत्र ओम नमः शिवाय का श्रद्धापूर्वक जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मकर। मकर राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपको कैरियर के क्षेत्र में कुछ समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। इस समय आपके परिवार के लोग आपका साथ देंगे। अपने वरिष्ठों के द्वारा आपको जरूरी सलाह इस समय मिल पाएगी। वहीं जिन लोगों के बच्चे आदि हैं उनके लिए यह समय काफी खास रहने के आसार रहेंगे, क्योंकि आपके बच्चे अपने क्षेत्र में कोई विशेष उपलब्धि प्राप्त कर पाएंगे, जिससे कि आपको गर्व की अनुभूति भी होगी। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। यदि आपको लगता है कि आप पढ़ाई या करियर में अच्छा नहीं कर पा रहे हैं तो इसके लिए आपको अपने भाई बहनों से सहयोग लेना चाहिए, क्योंकि वह आपके सबसे करीब रहेंगे और वही जानते हैं कि आप में आपके अंदर किस प्रकार की कमी है और आपके अंदर किस प्रकार की खूबी है। उनकी सलाह आपके जीवन के लिए बहु उपयोगी साबित होगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो परिवारजनों को आपके प्रेम संबंधों के बारे में इस समय पता चल सकता है। इसकी वजह से घर में कलह की स्थिति निर्मित हो सकती है। इसलिए आपको सलाह यह रहेगी कि ऐसी स्थिति में आज आपको झूठ बोलने से बचना चाहिए। यदि आप शादीशुदा है तो दाम्पत्य जीवन में भी आज आपको झूठ का सहारा नहीं लेना चाहिए, जिससे कि आपकी लाइफ बेहतर चलती रहे। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो कुछ नौकरी पेशा लोग काम की वजह से ज़्यादा व्यस्त रह सकते हैं। कारोबार की बात यदि हम करें तो इस समय आपको अपने किसी पुराने निवेश से अच्छा फायदा होने की उम्मीद ज़्यादा रहेगी। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज मानसिक रूप से आप थोड़े से परेशान हो सकते हैं। तो मानसिक रूप से मजबूत रहने के लिए आपको नियमित दिनचर्या का पालन करना चाहिए और योग ध्यान का भी आपको विशेष करके सहारा लेना चाहिए, जिससे कि शारीरिक और मानसिक रूप से दोनों प्रकार से आप स्वस्थ बने रहें। तो आज आपका भाग्यशाली अंक तीन है, शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी के मंदिर में गाय के शुद्ध घी का दीपक जला करके शिव परिवार का गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन कर लेवें और पीले पुष्पों की माला अर्पण करें, वस्त्र अर्पण करें, यज्ञोपवीत भगवान शिव जी को अर्पण करें। 21 की मात्रा में बिल्व पत्र पर सफेद चंदन लगा करके चढ़ावें, एक धतूरा अवश्य चढ़ावें। ऋतुफल मिठाई और हलवे का भोग अर्पण करें, एक श्रीफल अर्पण करें और श्रीफल के ऊपर एक गुलाबी पुष्प अर्पण करें, उसके ऊपर कुछ द्रव्य दक्षिणा रखें और कर्पूर से आरती उतारें और बैठ करके भगवान शिव जी के पंचाक्षरी महामंत्र ओम नमः शिवाय का यथाशक्ति जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कुंभ। कुंभ राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। अगर आप काफ़ी समय से अपने करीबी रिश्तेदारों से नहीं मिल पाए हैं तो इस समय उनसे मिलने का अवसर आपको मिल पाएगा और उनके साथ कहीं घूमने फिरने का अवसर भी मिल पाएगा। यह जो मुलाकात है आपके लिए मानसिक रूप से शांति देगी और यदि आपके बच्चे हैं तो उन्हें भी अपने करीबियों को जानने का अवसर मिल पाएगा। आज जो है घर परिवार के लोगों के सहयोग से कार्य क्षेत्र में भी अच्छा आप विकास कर पाएंगे, जिससे आर्थिक पक्ष भी आपका मजबूत बना रहेगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। यदि किसी मित्र के मन मुटाव की स्थिति आपके सामने बन रही है तो इस दौरान उसमें सुधार होने के योग रहेंगे। इसके साथ ही कोई भय आपको सता रहा है तो वह भय भी आपका दूर हो सकेगा। संतान की पढ़ाई में पैसा अधिक खर्च हो सकता है, लेकिन इस कार्य के लिए आपने पूर्व में जो निवेश किया है वह धन आपके काम आएगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज प्रेम संबंध को जीवंत बनाए रखने के लिए आपको अपने अहम को पीछे रखना चाहिए। अगर आपने, आप अपने अहम को जरूरी समझते हैं तो आपके रिश्तों में इससे दरार पड़ सकती है। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो यह समय आपके लिए अच्छा रहने की पूरी उम्मीद रहेगी। आपको करियर के क्षेत्र में अच्छे परिणाम मिल पाएंगे।
और पैसों से जुड़े मामलों में भी आपको इस समय ज़्यादा परेशानी नहीं रहेगी, आर्थिक पक्ष भी आपका बेहतर बना रहेगा। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो स्वास्थ्य के प्रति आपका ढुलमुल रवैया आपकी परेशानी बढ़ा सकता है, इसलिए छोटी मोटी समस्याओं को नजर नज़रअंदाज आपको नहीं करना चाहिए। तो आज आपका भाग्यशाली अंक चार है, शुभ रंग आपका बैंगनी रंग है। बैंगनी रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी के मंदिर में गाय के शुद्ध घी का दीपक जला करके शिव जी को कच्चे दूध में केसर व चंदन मिला करके उससे अभिषेक करावें। पुनः शुद्ध जल व गंगा जल से स्नान करवा करके भगवान शिव जी का अच्छे से श्रृंगार करें, यज्ञोपवीत अर्पण करें, वस्त्र अर्पण करें। गंध पुष्प अक्षत के द्वारा श्रद्धा पूर्वक पूजन करें। ग्यारह की मात्रा में बिल्व पत्र पर सफेद चंदन लगा करके अर्पण करें। ऋतुफल, मिठाई और हलवे का भोग अर्पण करें। एक श्रीफल के ऊपर नीला पुष्प रखें, उसके ऊपर द्रव्य दक्षिणा आदि रख करके कर्पूर से शिव परिवार की श्रद्धा पूर्वक आरती उतारें और बैठ करके शिव चालीसा अथवा महामृत्युंजय महामंत्र का पाठ करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मीन। मीन राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपका मान सम्मान समाज में बढ़ पाएगा। आपको कई स्रोतों से आर्थिक लाभ के योग बन रहे हैं। मित्रों और परिवार के साथ अच्छा समय व्यतीत कर पाएंगे और कार्य क्षेत्र में आपकी तारीफ होगी। अपने व्यक्तिगत और रंग रूप को बेहतर बनाने की कोशिश आपके लिए संतोषजनक साबित होगी। आज लोगों से अच्छे संपर्क बनाए रखना आपके लिए भविष्य में काफ़ी फायदेमंद साबित होगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज अतीत के गलत फैसले मानसिक अशांति और क्लेश की वजह आपके लिए बन सकते हैं। आप खुद को अकेला भी पा सकते हैं और सही गलत का निर्णय करने में असमर्थ भी महसूस कर पाएंगे। दूसरों की सलाह आज आपके लिए काफ़ी फायदेमंद इसमें साबित होगी। घटती घरेलू जिम्मेदारी और रुपए पैसे को लेकर वाद विवाद के चलते आपके दाम्पत्य जीवन में खटास पैदा हो सकती है। तो आज विशेष करके आपको सावधानी पूर्वक व्यवहार करने की आवश्यकता ज़्यादा ही रहेगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो लंबे समय से रिलेशनशिप में रह रहे इस राशि के जातक अपने प्रेमी से ब्रेकअप कर सकते हैं। हालांकि यह फैसला लेने के बाद आपको पछतावा भी होगा। और यदि आप शादीशुदा है तो अपने शादीशुदा जीवन में आज आपको प्रेमपूर्ण व्यवहार करने की विशेष आवश्यकता रहेगी। इसके लिए आपको किसी प्रकार का उपहार या किसी प्रकार का समर्पण घर परिवार वालों के लिए करना पड़े तो वह आपके लिए करना चाहिए। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो इस समय घर या जमीन से जुड़ी किसी अच्छी डील की वजह से आपके पास धन का आगमन अच्छे से होगा, जिसकी वजह से आपके रुके हुए काम को आप पूरा कर पाएंगे और आर्थिक पक्ष भी आपका बेहतर बना रहेगा। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो अपनी सेहत के प्रति इस समय आपको ज़्यादा ही सतर्क रहने की आवश्यकता रहेगी।
आपको दिल की समस्या होने की संभावना अधिक रहेगी, इसलिए किसी भी प्रकार की छोटी मोटी समस्या यदि आपको खड़ी हो तो उसको नज़रअंदाज आपको बिल्कुल नहीं करना चाहिए। तो आज आपका भाग्यशाली अंक सात है, शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी के मंदिर में गाय के शुद्ध घी का दीपक जला करके भगवान शिव जी को गंगा जल से अभिषेक करावें। पुनः शुद्ध जल से स्नान करवा करके वस्त्र आदि अर्पण करें। 21 की मात्रा में बिल्व पत्र पर सफेद चंदन लगा करके अर्पण करें और एक धतूरा चढ़ावें और ऋतुफल मिठाई पंचमेवा का भोग अर्पण करें। एक श्रीफल चढ़ा करके श्रीफल के ऊपर पीला पुष्प रखें, कुछ दक्षिणा आदि रख करके कर्पूर से शिव परिवार की श्रद्धा पूर्वक आरती उतारें और बैठ करके शिव चालीसा का श्रद्धा पूर्वक पाठ करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह दैनिक राशिफल की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।